ये हम लोगों को पता है पेंशन क्या होती है, तो इसमें डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है पेंशन क्या होती है। सो हम डायरेक्टली उसके टैक्स ट्रीटमेंट की तरफ बढ़ते हैं। PENSION CONTRIBUTION जो होती है या पेंशन स्कीम्स जो होती हैं, normally there are two types of pension scheme जिसमें आप इन्वॉल्व हो सकते हैं। एक पेंशन स्कीम होती है जिसको नाम दिया जाता है पर्सनल पेंशन स्कीम, और एक स्कीम होती है जिसको नाम दिया जाता है ऑक्यूपेशनल पेंशन स्कीम। ये जो ऑक्यूपेशनल स्कीम होती है इसका ताल्लुक किससे होता है? इसका ताल्लुक होता है आपकी एम्प्लॉयमेंट के साथ। यानी कि अगर आप कहीं एम्प्लॉयमेंट में हैं, जॉब में हैं, तो ऑक्यूपेशनल पेंशन का पार्ट बन सकते हैं। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, आप कोई और काम कर रहे हैं, आपके पास कोई और सोर्स ऑफ इनकम है, तो फिर ऑक्यूपेशनल पेंशन का आप पार्ट नहीं बन सकते। पर्सनल पेंशन स्कीम आप अपने तौर पर रन कर सकते हैं, किसी का पार्ट बन सकते हैं, किसी चलती हुई स्कीम का। तो पीपीएस पर्सनल पेंशन स्कीम और ऑक्यूपेशनल पेंशन स्कीम में जब एक बंदा कंट्रीब्यूट करता है, जब वो कंट्रीब्यूशन उसमें जमा करवाता है, तो उस कंट्रीब्यूशन के ऊपर उसको टैक्स रिलीफ मिलता है। हमें ये सीखना है कि उस कंट्रीब्यूशन के ऊपर जो उसको रिलीफ मिलेगा उसमें हमें दो चीज़ें सीखनी है। एक, हमें सीखना है अमाउंट ऑफ रिलीफ, कि रिलीफ मिलेगा कितना, और दूसरा हमें सीखना है method of obtaining relief, relief मिलेगा कैसे। ये दो चीज़ें आप पे काम करना है आपको। जैसे मैं आपको कहूं कि मैं आपको एक रिलीफ दूंगा, तो आप मुझसे पूछेंगे ना सर कैसे देंगे। मैं आपको कहूं जी आपने हमारे पास एडमिशन लिया है, मैं आपको एक रिलीफ दूंगा, आप कहेंगे सर बताएं कैसे देंगे। मैंने कहा मैं आपके घर पर जो है ना वो एक गिफ्ट भिजवाऊंगा, relief, incentive any kind of, ठीक है। या मैं आपको कहूंगा कि नेक्स्ट टाइम जब आप इनरोल होंगे तो फिफ्टी परसेंट ऑफ दे देंगे आपको, it's a kind of relief. तो टैक्स अथॉरिटी आपको रिलीफ कैसे देगी वो हम उस पर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं अमाउंट ऑफ रिलीफ के ऊपर। अमाउंट ऑफ रिलीफ निकालने का तरीका दोनों मेथड में सेम है, सेम इन बोथ स्कीम। चाहे कोई भी स्कीम हो, अमाउंट ऑफ रिलीफ कितना मिलेगा वो एक ही तरीके से निकलता है, लेकिन method is different in each scheme. Personal pension scheme में बेनिफिट अलग तरीके से मिलते हैं और ऑक्यूपेशनल में रिलीफ अलग तरीके से मिलता है। तो हम सबसे पहले बात करते हैं कि अमाउंट ऑफ रिलीफ कैसे निकालते हैं। तो एक बात जहन में रखें, आप PENSION CONTRIBUTION कर रहे हैं, चाहे वो पर्सनल हो या ऑक्यूपेशनल हो, आपने दस हजार का PENSION CONTRIBUTION किया, ये बात फिट कर लें दिमाग में, जहन में बिठा लें, मेमोराइज कर लें कि जो रिलीफ होगा ना, या तो वो इक्वल टू पेंशन होगा, सेम एज पेंशन, जितना आपने कंट्रीब्यूट किया उतना ही होगा, या लेस देन दैट, ज्यादा नहीं हो सकता। ज्यादातर कंट्रीब्यूशन और रिलीफ सेम होता है या सेम होना चाहिए, इट शुड बी सेम ज्यादातर, क्योंकि अगर आप पेंशन में पैसा डाल रहे हैं और अगर आपको रिलीफ कम मिल रहा है तो आपने ज्यादा पेंशन में पैसा क्यों डाला, दिस इज अ क्वेश्चन। तो ज्यादा नहीं हो सकता, बात जहन में रखें। अच्छा, अब अमाउंट ऑफ रिलीफ कैसे निकालते हैं? सो अमाउंट ऑफ रिलीफ निकालने का फॉर्मूला, सबसे पहले हम निकालेंगे लोअर ऑफ, दो चीजों का लोअर ऑफ। पहली चीज है ग्रॉस कंट्रीब्यूशन, क्या आपका उस फंड में, उस स्कीम में कंट्रीब्यूशन कितना है। दूसरी चीज होगी एनुअल मैक्सिमम अमाउंट, या मैक्सिमम एनुअल भी कह सकते हैं, एनुअल मैक्सिमम या मैक्सिमम एनुअल अमाउंट। ये दो चीजें आपको पता होनी चाहिए। अब ग्रॉस कंट्रीब्यूशन तो सवाल में दिया हुआ होगा, एनुअल मैक्सिमम कहां से आएगा? तो एनुअल मैक्सिमम निकालने के लिए हम एक और रूल फॉलो करेंगे, दैट इज हायर ऑफ, और वो हायर ऑफ दो चीजों का होगा, 3600 विच इज फिक्स्ड और 100% ऑफ रेलेवेंट अर्निंग। तो पहले हम हायर ऑफ से हायर वैल्यू निकालेंगे, वो हायर ऑफ एनुअल मैक्सिमम बनेगा, उसको ग्रॉस कंट्रीब्यूशन से कंपेयर करके उन दोनों का लोअर ऑफ लेंगे तो वो अमाउंट ऑफ रिलीफ बन जाएगा, which is same as contribution और लेस देन दैट। अब ये जो 3600 है ना, ये 3600 आपको टैक्स शीट में दिया हुआ है, ये आपको याद करने की जरूरत नहीं है। ये टैक्स शीट में वहां पर लिखा हुआ है कि जी पेंशन में ये रिलीफ होता है 3600 का। 100% ऑफ रेलेवेंट अर्निंग, तो आपको रेलेवेंट अर्निंग की डेफिनेशन ढूंढनी पड़ेगी। What is relevant earning? Relevant earning में क्या क्या चीजें आती हैं? तो रेलेवेंट अर्निंग के अंदर आपकी एम्प्लॉयमेंट इनकम आती है जो आप अपनी जॉब से अर्न करते हैं। रेलेवेंट अर्निंग की डेफिनेशन में आपकी ट्रेडिंग इनकम आती है, सेल्फ एम्प्लॉयड होकर आप जो बिजनेस कर रहे होते हैं वहां से जो इनकम आ रही होती है। इसके अंदर आपकी प्रॉपर्टी इनकम की एक सोर्स आती है, उस सोर्स का, सोर्स का नाम है property income from furnished holiday lettings.
furnished holiday lettings. अगर आपकी ये प्रॉपर्टी इनकम आएगी ना तो वो रेलेवेंट अर्निंग का पार्ट होगी। इसके अलावा अगर कोई इंटरेस्ट इनकम है, डिविडेंड इनकम है, नॉर्मल प्रॉपर्टी इनकम है, वो रेलेवेंट अर्निंग का पार्ट नहीं होगी। तो अगर किसी के पास रेलेवेंट अर्निंग है तो 100% रेलेवेंट अर्निंग को हम कंपेयर करेंगे 3600 से, और मोस्ट लाइकली चांसेस हैं कि हायर ऑफ रेलेवेंट अर्निंग ही होगी। ठीक है, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दूं, फॉर एग्जांपल एक शख्स ने पर्सनल PENSION CONTRIBUTION करना है ग्रॉस पचास हजार, ठीक है, उसके पास एम्प्लॉयमेंट इनकम है एक लाख की। कैलकुलेट अमाउंट ऑफ रिलीफ, इस PENSION CONTRIBUTION के अगेंस्ट अमाउंट ऑफ रिलीफ क्या होगा? तो हम कहेंगे हायर ऑफ, बताओ भाई हायर ऑफ क्या होगा? तो हम कहेंगे higher of A thirty six hundred, B क्या होगा? Hundred percent of relevant earning, क्या ये रेलेवेंट अर्निंग है? तो ये पूरी रेलेवेंट अर्निंग हो गई। इन दोनों का हमने हायर ऑफ सेलेक्ट किया, हायर ऑफ आ गया एक लाख, ये एनुअल मैक्सिमम हो गया। अब इस एनुअल मैक्सिमम को कंपेयर करेंगे कंट्रीब्यूशन से, and we will find out lower of which is 3600, sorry contribution which is 50,000, gross contribution 50,000, and B is annual maximum 100,000. So lower of is 50,000. This is the amount of relief and the contribution is also 50,000. So दोनों सेम हो गए। अब आप टैक्स वालों से जो भी रिलीफ मांगेंगे उस कितने अमाउंट पे मांगेंगे? 50,000 पे मांगेंगे। कैसे मिलेगा वो एक नेक्स्ट इशू है, लेकिन अमाउंट ऑफ रिलीफ कैलकुलेट करने का ये फॉर्मूला आप अच्छी तरह से समझ लें। Is that clear? इस पर कोई सवाल? आगे बढ़े, चलें मूव ऑन, आगे बढ़ते हैं। अब आ जाते हैं मेथड ऑफ ऑब्टेनिंग रिलीफ। तो मेथड ऑफ ऑब्टेनिंग रिलीफ जो है ना वो वेरी करेगा ना, किस मेथड की बात कर रहे हैं ना, किस स्कीम की बात कर रहे हैं। मेथड ऑफ ऑब्टेनिंग रिलीफ, ये जो टॉपिक हम पढ़ रहे हैं ना, ये पास पेपर में ज्यादा एग्जामिन हुआ है, इसको अच्छी तरह से करना है पेंशन के टॉपिक को। मेथड ऑफ ऑब्टेनिंग रिलीफ, तो जो पर्सनल पेंशन स्कीम है हमारे पास, उस पर्सनल पेंशन स्कीम में आप जब रिलीफ लेने जाएंगे ना, तो पहला रिलीफ मिलेगा आपको 20% deduction at source, 20% deduction, ये रिलीफ है पहला। इस रिलीफ का मतलब ये है कि whatever you want to contribute, जितना भी आपको कंट्रीब्यूशन करना है ना, सपोज आपने प्लान किया कि आपको 10,000 कंट्रीब्यूट करना है स्कीम के अंदर, तो इस 10,000 का 20% टैक्स अथॉरिटी कंट्रीब्यूट करेगी और इसका 80% हम कंट्रीब्यूट करेंगे। हमारा कंट्रीब्यूशन 80% होगा, टैक्स अथॉरिटी का कंट्रीब्यूशन 20% होगा। तो जो हम 80% कंट्रीब्यूट करेंगे विच इज 8,000, वो क्या हुआ? वो हुआ नेट कंट्रीब्यूशन। हम हमेशा नेट कंट्रीब्यूशन करते हैं। पर्सनल पेंशन स्कीम हमेशा नेट बेसिस पर होती है, इसीलिए अगर आपको नेट दिया हुआ हो और आपको ग्रॉस निकालना हो तो हम हमेशा क्या करेंगे, 0.8 से डिवाइड कर देंगे। तो हमारे पास क्या आंसर आ जाएगा? हमारे पास आ जाएगा ग्रॉस कंट्रीब्यूशन, अगर ग्रॉस की जरूरत पड़ती है तो। एक तो ये बेनिफिट हो गया जो कि आपको एट सोर्स मिल जाता है। दूसरा बेनिफिट क्या होता है कि आपका जो बैंड होता है ना, टैक्स बैंड जो होता है, टैक्स बैंड की एक्सटेंशन हो जाती है। अगर टैक्स बैंड की एक्सटेंशन होगी तो वो आपसे एग्जाम में ये पूछ सकता है कि बैंड एक्सटेंशन की वजह से आप बताएं आपकी टैक्स सेविंग कितनी हुई, तो आपको फिर न्यूमेरिकल करना पड़ेगा, टैक्स सेविंग निकालनी पड़ेगी। बैंड एक्सटेंशन आप कितने अमाउंट से करेंगे? बैंड एक्सटेंशन आप करेंगे ग्रॉस पीपीसी से। जितना भी आपका ग्रॉस पर्सनल PENSION CONTRIBUTION होगा उससे आप अपना बैंड एक्सटेंड कर देंगे। दो बैंड एक्सटेंड होंगे, पहला बेसिक बैंड एक्सटेंड होगा। बेसिक बैंड होता है अप टू 37,000, 37,700, उसमें ग्रॉस पीपीसी ऐड कर देंगे। For example let me assume that कि ग्रॉस पीपीसी 10,000 है, तो पहला बैंड 37 से इंक्रीज होके 47 पे क्लोज होगा, और उसके बाद जो नेक्स्ट बैंड स्टार्ट होगा वो स्टार्ट होगा 47,701 से, और उसमें भी 150 में 10,000 ऐड कर देंगे, तो वो कितना हो जाएगा, 1,60,000 हो जाएगा। बल्कि इसको ऐसा कर लेते हैं कि 150 उसकी लिमिट थी, उसमें 10,000 ऐड कर लें तो वो 160 हो जाएगा। अब आपका जो बैंड है पहला वाला बेसिक वो 47,700 पे ख़त्म होगा और हायर बैंड 47,701 से स्टार्ट होकर 1,60,000 पे चला जाएगा। तो बैंड एक्सटेंड होने से आपको टैक्स सेविंग होगी, 40% से आप 20% पे आ जाएंगे, 45% से आप 40% पे आ जाएंगे। ये दो बेनिफिट मिलते हैं ग्रॉस पर्सनल PENSION CONTRIBUTION यानी कि पर्सनल पेंशन स्कीम वाले को, ठीक है।
और अगर हम बात करें ऑक्यूपेशनल वाले की, ऑक्यूपेशनल में क्या होता है? ऑक्यूपेशनल स्कीम में ये होता है कि एम्प्लॉयर भी कंट्रीब्यूट कर रहा होता है और एम्प्लॉय भी कंट्रीब्यूट कर रहा होता है, ऐसा ही है। जो वर्क रिलेटेड होती है, जॉब के साथ जो पेंशन स्कीम चल रही होती है, उसमें आपका एम्प्लॉयर भी कंट्रीब्यूट कर रहा होता है और आप भी कंट्रीब्यूट कर रहे होते हैं। तो उसके अंदर क्या होता है कि जो आपको ऊपर दो बेनिफिट बताए गए ना, वो नहीं मिलते, बल्कि बेनिफिट ऐसे मिलता है कि जो आपका एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन होता है आपके लिए, उसको हम एम्प्लॉयमेंट पर्पस के लिए एग्जेम्प्ट बेनिफिट कंसीडर करते हैं in case of employment income. यानी कि एक एम्प्लॉय को उसका एम्प्लॉयर उसके बिहाफ पर कंपनसेशन कर रहा है, कंट्रीब्यूशन में पैसा डाल रहा है, लेकिन जब उसकी सैलरीड इनकम या एम्प्लॉयमेंट इनकम पे टैक्स लगेगा तो उस कंट्रीब्यूशन को एग्जेम्प्ट बेनिफिट में डालेंगे, टैक्स नहीं लगेगा उसके ऊपर, टैक्स फ्री बेनिफिट है ये। दूसरी चीज क्या होगी, जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन होगा ऑक्यूपेशनल स्कीम में, वो डिडक्ट किया जाएगा सैलरी से, deduct from salary before calculation of pay. Pay पता क्या होता है? जब आप उसका पेई निकाल रहे होंगे ना, तो पे एज you earn, उस एम्प्लॉयमेंट की हर महीने की जो टैक्स निकलता है, तो पहले उसमें से कंट्रीब्यूशन माइनस होगा, रिमेनिंग पे पेई लगेगा, तो उसकी लायबिलिटी क्या हो जाएगी, टैक्स लायबिलिटी जो पे, पे करनी है उसकी कम हो जाएगी। ये दो बेनिफिट्स हैं जो कि ऑक्यूपेशनल पेंशन स्कीम में मिलते हैं, वहां कोई बैंड एक्सटेंशन नहीं होता। और ये जो होता है ना, ये हमेशा ग्रॉस जमा होता है, ये कभी भी नेट जमा नहीं होता। वो नेट जमा होता है, ये ग्रॉस जमा होता है। ये बेसिकली इसमें फर्क है। यहां तक अगर कोई सवाल जहन में है तो पूछें, आगे बढ़ते हैं बाद में। चलें जी आगे बढ़े, मूविंग फॉरवर्ड। अच्छा, होता क्या है बाज़ दफा क्या होता है कि आप जो है ना वो इस चक्कर में आ जाते हैं कि यार मैं बहुत ज्यादा पेंशन में पैसा डालूंगा तो मुझे बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेगा, लेट्स कंट्रीब्यूट वन लाख वन हंड्रेड थाउजेंड, वन फिफ्टी थाउजेंड। ऐसा नहीं है। समटाइम्स आपका जो पेंशन है उसके ऊपर टैक्स भी लग सकता है, तो वो टैक्स कैसे लग सकता है, उसकी क्या सिचुएशन होती है, उसके लिए आपको टैक्स शीट में एक टर्मिनोलॉजी दी हुई है एनुअल अलाउंस की। टैक्स शीट के अंदर अगर आप जाएंगे ना तो आपको एक एनुअल अलाउंस दिखेगा, और वो एनुअल अलाउंस 21-22 के लिए टैक्स ईयर जो हमारा करंट चल रहा है वो कितना है, वो है 40,000। ये आपको एक लिमिट बताई जा रही है।
कि आपका कंट्रीब्यूशन, आपका कंट्रीब्यूशन या अमाउंट ऑफ रिलीफ, क्योंकि बहुत सारे केसेस में अलग-अलग भी तो हो सकता है ना, बहुत सारे केसेस में ये सेम होता है, तो इन दोनों में से जो भी चीज है, अगर contribution and amount of relief same है तो फाइन, वरना अमाउंट ऑफ रिलीफ की बात करेंगे दोनों केसेस में ऑल टुगेदर, किसी भी केस की बात कर रहे हैं। अब हम, अब हम किसी स्कीम की बात नहीं कर रहे, अब हम जनरलाइज बात कर रहे हैं, ठीक है, कि अगर आपका कंट्रीब्यूशन, अमाउंट ऑफ रिलीफ या कंट्रीब्यूशन दोनों अगर सेम हो तो एक ही बात है। अगर ये एक्सीड कर जाए किससे, चालीस हजार से या डबल ए से ना, एनुअल अलाउंस से, तो आपको टैक्स देना पड़ेगा और उस टैक्स का नाम क्या होगा, डबल ए चार्ज। इसका मतलब ये हुआ कि मैं हमेशा कोशिश करूंगा कि मेरा जो भी कंट्रीब्यूशन हो रहा है, मेरा और मेरे एम्प्लॉयर का मिला के सब कुछ चालीस हजार से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अगर चालीस हजार से ज्यादा हुआ तो मुझे टैक्स देना पड़ जाएगा, डबल ए चार्ज, ठीक है। डबल ए चार्ज अगर अराइज होता है तो डबल ए चार्ज को हम ट्रीट करेंगे एज नॉन सेविंग इनकम, और हम ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि पहले जो टैक्स लगता है वो नॉन सेविंग पे लगता है, फिर सेविंग इनकम पे लगता है और फिर डिविडेंड इनकम पे लगता है। ऐसा ही है, जब भी हम टैक्स रेट अप्लाई करते हैं पहले नॉन सेविंग पे अप्लाई करेंगे, फिर सेविंग पे अप्लाई करेंगे और आखिर में डिविडेंड इनकम पे अप्लाई करेंगे। लेकिन जो डबल ए चार्ज होगा, although it's a non saving income, लेकिन इस पे टैक्स सबसे आखिर में लगेगा। It is to be considered as last slice of income. सबसे आखिर में टैक्स लगाएंगे, और सबसे आखिर में टैक्स लगने का मतलब ये हुआ कि इसका पहला रेट होता है बीस परसेंट नॉन सेविंग का, दूसरा होता है फोर्टी परसेंट, तीसरा होता है फोर्टी फाइव परसेंट। तो ज्यादातर चांसेस होंगे कि या तो फोर्टी परसेंट पे टैक्स देना पड़ेगा या forty five percent, which is too much, which is high enough. तो इसलिए हमारी कोशिश ये होगी कि हम डबल ए चार्ज को अवॉइड करें, ठीक है। आपसे एग्जामिनर ये पूछ सकता है कि आप इतना पेंशन, कितना पैसा पेंशन में डालें कि डबल ए चार्ज अवॉइड हो जाए, तो आप वो भी निकालना पड़ेगा आपको, ठीक है। अच्छा, अब एक सवाल और हमारे जहन में आता है कि ये जो एनुअल अलाउंस है, डबल ए है जो, which is forty thousand for tax year twenty one और ट्वेंटी टू, ये तो फिक्स्ड हो गया ना, ये टैक्स शीट में भी दिया हुआ है, ये तो फिक्स्ड हो गया। क्या ये इंक्रीज या डिक्रीज नहीं हो सकता? ये हमारे जहन में एक क्वेश्चन आया, क्या ये इंक्रीज या डिक्रीज नहीं हो सकता लाइक पर्सनल अलाउंसेस? तो हम कहेंगे यस, ये इंक्रीज भी हो सकता है।
और ये डिक्रीज भी हो सकता है। हमारे लिए क्या बेनिफिशियल है, इंक्रीज होना या डिक्रीज होना डबल ए का? हमारे लिए बेनिफिशियल है इंक्रीज होना, क्योंकि जब ये डबल ए इंक्रीज होगा तो डबल ए चार्ज लगने के चांसेस मिनिमाइज हो जाएंगे और हम ज्यादा से ज्यादा PENSION CONTRIBUTION में पैसा क्या कर सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं। अच्छा, डिक्रीज होगा तो हमारे लिए रिस्क होगा कि डिक्रीज होगा तो हमारे लिए प्रॉब्लम होगी। अब ये इंक्रीज कब होगा, ये इंक्रीज कैसे हो सकता है? तो लास्ट थ्री इयर्स का अगर कोई अनयूज्ड कंट्रीब्यूशन है ब्रॉट फॉरवर्ड, उसको ब्रॉट फॉरवर्ड कर लेंगे। कैसे ब्रॉट फॉरवर्ड करेंगे? Using first in first out. मसलन आज हमारा टैक्स ईयर चल रहा है 21-22, इसका डबल ए है 40,000। अब इससे पीछे जाएं तीन साल, तो जो हम अनयूज्ड लेंगे ना वो होगा 21-22 से पीछे जाएं तो ये बनता है 20-21, फिर बनता है 19-20, उसके बाद बनता है 18-19। ये तीन साल होते हैं ना, ये तीन साल होते हैं 21-22 के पीछे। तो हम ऑर्डर कौन सा फॉलो करेंगे, लास्ट इन फर्स्ट आउट या फर्स्ट इन फर्स्ट आउट? हम स्टार्ट करेंगे कहां से, यहां से स्टार्ट लेंगे, फिर ये शामिल करेंगे, फिर ये शामिल करेंगे, इस तरह से चलेंगे, ठीक है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। तो हम देखेंगे भाई 18-19 के अंदर कुछ था तो हमने डबल ए ऐड कर लिया, फॉर एग्जांपल 10,000 था। 19-20 में वो पूरा यूटिलाइज हो गया तो हमने कहा जीरो। 20-21 में भी पूरा यूटिलाइज हो गया, हमने कहा जीरो, तो हमारा डबल ए कितना हो गया, हमारा डबल ए इस साल का कितना हो गया, 50,000। लेकिन कंडीशन क्या है कि पिछले तीन साल में अगर आप इसे अनयूज को ब्रॉड फॉरवर्ड करना चाहते हैं तो वो रजिस्टर्ड पेंशन स्कीम होनी चाहिए एचएमआरसी के साथ। वो स्कीम कैसी होनी चाहिए? वो रजिस्टर्ड स्कीम होनी चाहिए। अगर आप किसी अनरजिस्टर्ड स्कीम का पार्ट थे तो फिर अनयूज्ड कंट्रीब्यूशन ब्रॉड फॉरवर्ड नहीं हो सकता। अनयूज की डिटेल वो आपको सवाल में देगा, पिछले तीन सालों की, वो हम देख लेंगे। ये तो बात हो गई इंक्रीज की, जरूरी नहीं है कि इंक्रीज हो, लेकिन 40 तो फिक्स्ड हो गया ना। बट समटाइम्स अगर आपकी इनकम बहुत ज्यादा बढ़ जाए, ठीक है, तो आपका जो डबल ए है वो डिक्रीज भी हो सकता है, और वो मैक्सिमम डिक्रीज होके कहां तक जाएगा? अनयूज्ड कंट्रीब्यूशन की बात हो रही है। अनयूज्ड कंट्रीब्यूशन ऐसे आता है, देखें अनयूज्ड कंट्रीब्यूशन ऐसे आता है, 18-19 में आपने कंट्रीब्यूशन किया था।
अट्ठाईस हजार का, ठीक है। लिमिट कितनी है डबल ए की? डबल ए की लिमिट है चालीस हजार। तो इस लिमिट को आपने यूज नहीं किया, हम कहेंगे कितना अनयूज था, हम कहेंगे बारह हजार का अनयूज था। इसका मतलब है कि हमने डबल ए की लिमिट यूटिलाइज नहीं की, तो हम आगे कैरी फॉरवर्ड कर देते हैं, आगे ले जाएंगे। तो अगर आपकी इनकम जो है वो बढ़ना शुरू हो जाए तो एक वक्त ऐसा आता है कि आपका जो डबल ए होता है वो डिक्रीज होना शुरू हो जाता है, और वो मैक्सिमम अगर डिक्रीज होता है ना तो वो मैक्सिमम डिक्रीज होकर कहाँ जाएगा, ये फोर थाउजेंड तो हर हाल में मिलना ही मिलना है, इससे नीचे नहीं जा सकता। यहाँ पे जाके इस रुक जाएगा, ब्रेक लग जाएगा उसको। सो फोर्टी थाउजेंड से वो नीचे जाएगा, नीचे चला जाएगा, और अगर और फर्दर नीचे जा रहा होगा तो हम फोर थाउजेंड पे उसको क्या कर देंगे, उसको ब्रेक लगा देंगे कि भाई ये फोर थाउजेंड से नीचे नहीं जा सकता। अच्छा, डिक्रीज कब होगा, उसमें आपको दो इनकम देखनी पड़ेंगी। एक कहलाती है थ्रेशोल्ड इनकम और दूसरी कहलाती है एडजस्टेड इनकम। ये दो इनकम आपको देखनी पड़ेंगी। ये दोनों इनकम देखने के बाद हम डिसाइड करेंगे कि वो जो है वो डिक्रीज होने के काबिल है या डिक्रीज होने के काबिल नहीं है। हम चलते हैं जरा थ्रेशोल्ड इनकम और उसके फॉर्मूले पे चलते हैं। स्लाइड आपको नजर आ रही होंगी मेरी, ये देखें। अब यहां पे चेक करें, the annual allowance is gradually reduced. Annual allowance क्या होगा? एनुअल अलाउंस ग्रेजुअली रिड्यूस्ड होगा। कब रिड्यूस होगा? एनुअल अलाउंस उस वक्त रिड्यूस होगा जब आपकी थ्रेशोल्ड इनकम टू लाख फोर्टी थाउजेंड से एक्सीड करे, टू हंड्रेड थाउजेंड से एक्सीड कर जाए और आपकी एडजस्टेड इनकम टू फोर्टी से एक्सीड कर जाए। दोनों कंडीशन साइमल्टेनियसली मीट होना जरूरी है, ठीक है। अब ये सिनेरियो देखें, यहां पर थोड़ा सा इसको मैं फिर सिनेरियो हम डिस्कस कर लेते हैं, एक मिनट दीजिएगा। हाँ जी, अब देखें, ये चार्ट आपको हेल्प करेगा समझने के लिए। देखें, अगर किसी की थ्रेशोल्ड इनकम दो लाख या उससे दो लाख से कम है तो हम आगे एडजस्टेड इनकम नहीं देखेंगे और एनुअल अलाउंस रिड्यूस नहीं होगा। लेकिन अगर किसी की थ्रेशोल्ड इनकम दो लाख से ज्यादा है लेकिन एडजस्टेड इनकम दो लाख चालीस से दो लाख चालीस से कम है, तब भी हम आगे नहीं जाएंगे और एनुअल अलाउंस फोर्टी थाउजेंड ही रहेगा। ये पहले दो पॉइंट समझ में आते हैं?
जब आपका इन पहले दो पॉइंट्स का मतलब ये है कि आपका जो एनुअल अलाउंस है ना, उसमें किसी भी किस्म की कोई रिडक्शन नहीं होगी, वो फोर्टी थाउजेंड पर ही रहेगा। तीसरी सिचुएशन इंपॉर्टेंट है, जब आपकी थ्रेशोल्ड इनकम दो लाख को क्रॉस कर जाए और आपकी एडजस्टेड इनकम दो चालीस को क्रॉस कर जाए, तो अब आपका एनुअल अलाउंस रिड्यूस होना शुरू हो जाएगा। और रिड्यूस पता कैसे होगा? रिड्यूस करेंगे एडजस्टेड इनकम को देखकर। मसलन मेरी एडजस्टेड इनकम आती है सपोज दो लाख साठ हजार, ठीक है, लिमिट कितनी है? लिमिट है एडजस्टेड इनकम को हम मैच करते हैं दो चालीस से, कितना सरप्लस आया, कितना एक्सेस आया, ये एक्सेस निकाल लें और इस एक्सेस को मल्टीप्लाई कर दें फिफ्टी परसेंट से या दो से डिवाइड कर दें, एक ही बात है। तो ये दस हजार की रिडक्शन हो गई, रिडक्शन इन डबल है टेन थाउजेंड, तो forty thousand minus ten thousand double हो जाएगा थर्टी थाउजेंड का। तो अब जैसे जैसे आपकी एडजस्टेड इनकम बढ़ती चली जाएगी, ये दो लाख अस्सी हजार, तीन लाख, तो एक वक्त ऐसा आएगा कि आपकी एडजस्टेड इनकम इतनी बढ़ जाएगी कि आपका डबल ए फोर थाउजेंड पे जाके फ्रीज हो जाएगा, उससे ज्यादा आप रिड्यूस नहीं कर सकते, इसको और नीचे नहीं लेकर आ सकते। ये बात क्लियर हो गई कि डबल ए रिड्यूस होने की शर्त क्या है, कंडीशन क्या है। थ्रेशोल्ड इनकम देखना है और एडजस्टेड इनकम देखना है, ठीक है। अब दोनों की डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए, how to calculate threshold income and how to calculate adjusted income. ये देखें, ये फॉर्मूला आपको नजर आ रहा होगा यहाँ पर। थ्रेशोल्ड इनकम निकालने के लिए आप जाएंगे अपनी नेट इनकम के ऊपर। नेट इनकम का मतलब होता है total income minus relief. Net income, net income में से आप एक चीज माइनस करेंगे और वो चीज क्या है, थोड़ी देर पहले पढ़ी हमने, ग्रॉस पर्सनल PENSION CONTRIBUTION. तो आपके पास थ्रेशोल्ड इनकम आ जाएगी। अगर आपके पास ग्रॉस पर्सनल PENSION CONTRIBUTION नहीं है तो net income is equal to threshold income, ठीक है। एडजस्टेड इनकम कैसे निकलती है? एडजस्टेड इनकम निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें उसी नेट इनकम में अब डिडक्ट करने के बजाय दो चीजें ऐड करनी पड़ती हैं। वो दो चीजें केयरफुली समझ लें, वो दो चीजें कौन सी हैं देखें। नेट इनकम आई आपके पास, ये नेट इनकम दी हुई आपको, बल्कि इसको मैं यहां कर लेता हूं, यहां लिख लेते हैं इसको कि एडजस्टेड इनकम कैसे कैलकुलेट होती है।
हो सकता है एग्जाम में आपसे ये थ्योरेटिकली पूछ लिया जाए पांच मार्क्स के लिए पेंशन का कॉन्सेप्ट, तो फिर आपको कोई कैलकुलेशन नहीं करनी। हो सकता है कैलकुलेशन थ्योरी को मिक्स कर दिया जाए, हो सकता है सिर्फ प्योर दस नंबर की या आठ नंबर की कैलकुलेशन पूछ ली जाए। तो आप तैयार रहें, कोई भी टॉपिक आपको पढ़ाया जा रहा है तो उसमें आप तैयार रहें, आपसे प्योर थ्योरी भी पूछी जा सकती है, प्योर कैलकुलेशन भी पूछी जा सकती है और मिक्स ऑफ करके भी पूछी जा सकती है। ठीक है, अगर आपसे कैलकुलेशन पूछी जाए प्योर कैलकुलेशन तो आप एक्सेल को इस्तेमाल करें। अगर आपसे प्योर थ्योरी पूछी जाए तो आप वर्ड प्रोसेसिंग डॉक्यूमेंट इस्तेमाल करें। और अगर आपसे दोनों पूछा जाए तो फिर आप दोनों को मिक्स भी कर सकते हैं, चाहे तो सारी वर्किंग आप वर्ड पे दिखा दें, फिर आपकी चॉइस होगी कि आप उसको कैसे प्रेजेंटेशन में, आपको ये बात पता होनी चाहिए आपके एग्जाम में प्रोफेशनल मार्क्स हैं फोर, ये चार प्रोफेशनल मार्क्स आपको मिस नहीं करने हैं और ये क्वेश्चन नंबर वन से रिलेटेड होते हैं। जब हम क्वेश्चन नंबर वन पे आएंगे प्रैक्टिस के ऊपर तो मैं आपको बताऊंगा कि ये चार मार्क्स कितने इजीली आप ले सकते हैं। तो चाहे पहला सवाल आप पूरा करें या ना करें, लेकिन प्रोफेशनल मार्क्स लेने आपको आने चाहिए, कैसे लिए जा सकते हैं। इसी तरीके से आपके सिलेबस में एथिक्स के ऊपर पांच मार्क्स का सवाल आता है लाजमी, तो ये फाइव प्लस फोर को तो आप टारगेट कर लेंगे, यार मुझे नहीं छोड़ने ये नाइन मार्क्स, इसमें से आप पांच से छह मार्क्स भी अगर उठा लेते ना, so that would be a beneficial thing. Adjusted income का फॉर्मूला, सबसे पहले आपको क्या चाहिए? सबसे पहले आपको चाहिए नेट इनकम। उसमें आप दो चीजें प्लस करेंगे, एक प्लस करेंगे एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन, कौन सा वाला? एम्प्लॉय तो पर्सनल में भी कंट्रीब्यूट कर सकता है, ऑक्यूपेशनल में भी कंट्रीब्यूट कर सकता है, वो होगा ऑक्यूपेशनल वाला, पर्सनल वाला नहीं होगा। इन ऑक्यूपेशनल स्कीम, अगर उसने कोई ऑक्यूपेशनल स्कीम में कंट्रीब्यूट किया होगा तो लेंगे, वरना नहीं लेंगे। ठीक है, और as far as employer is concern, उसका हर तरह का कंट्रीब्यूशन, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन इन एनी स्कीम। बाज दफा क्या होता है कि एम्प्लॉयर आपकी पर्सनल PENSION CONTRIBUTION का भी पार्ट बन रहा होता है, तो जहां भी कंट्रीब्यूट करेगा वो ले लें आप, या आपकी एडजस्टेड इनकम आ गई। अगर आपकी एडजस्टेड इनकम 240 को क्रॉस करती है तो इसका मतलब ये होगा कि आपका डबल ए स्टार्ट रिड्यूसिंग और एक वक्त आएगा कि वो मिनिमम पे भी पहुंच सकता है। ठीक है जी। फॉर एग्जाम्पल, मेरी एम्प्लॉयमेंट इनकम है सपोज कर लें दो लाख सत्तर हजार, ठीक है, Unused allowance brought forward पिछले साल का वो है पांच हजार। How much double A is available? Double A कितना होगा? तो हम कहेंगे कि क्योंकि मेरी एम्प्लॉयमेंट इनकम दो लाख सत्तर हजार है ना, दो लाख सत्तर हजार मेरी एम्प्लॉयमेंट इनकम है, तो इन दैट केस ये टू फोर्टी को क्रॉस कर रही है, इट्स मोर देन टू फोर्टी थाउजेंड। तो मेरा जो डबल ए होगा करंट ईयर का वो कितना है? वो है फोर्टी थाउजेंड। तो वो डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा, उसमें मैं रिडक्शन करूंगा। कितनी रिडक्शन करूंगा? Two seventy minus two forty multiply by fifty percent, तो पंद्रह हजार की रिडक्शन हो गई और मेरा डबल ए रिड्यूस हो गया, किस पे चला गया? पच्चीस हजार पे चला गया। ये मेरा डबल ए आ गया करंट ईयर का। अब इसके अंदर मैं ऐड कर दूंगा unused brought forward. Unused brought forward कितना हो गया? पांच हजार। टोटल कितना हो गया? तीस हजार। So this is my available double A. बात समझ में आई? डबल ए इस साल के लिए जो अवेलेबल है वो कितना है? तीस हजार। यानी कि पहले मैं अपना करंट डबल ए एडजस्ट करूंगा और उसके बाद अनयूज्ड ब्रॉट फॉरवर्ड को यहां पर ले आऊंगा। अब इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप डबल ए चार्ज अवॉइड करना चाहते हैं तो मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन कितना होना चाहिए in order to avoid double A charge? तीस हजार। तीस हजार से ज्यादा अगर आपने कंट्रीब्यूशन किया तो आप पे लग जाएगा double A charge. Is that clear? यहां तक कोई सवाल है तो बोलें। ये ऑलमोस्ट चैप्टर खत्म हो गया। ऑलमोस्ट का मतलब है बल्कि मेजोरिटी चैप्टर आपका पेंशन इतना ही है, निमट गया। ठीक है, तो आई होप ये आपको इजीली समझ में आ गया होगा। देखिए जी, what is the requirement of the question, first वो आइडेंटिफाई करते हैं हम। What is the requirement of the question? So requirement says that calculate Stella's income after tax and pension contribution. यानी कि हमें ये बताना है कि एक शख्स है, उसकी इनकम में से टैक्स माइनस करने के बाद और जो वो पेंशन में कंट्रीब्यूट कर देता है वो माइनस करने के बाद आफ्टर टैक्स इनकम क्या होगी इन two zero two two three, twenty two twenty three की बतानी है। If she does pay ninety thousand gross into her personal pension scheme, अगर वो नाइन्टी थाउजेंड ग्रॉस जाता है उसकी पेंशन स्कीम में, तो बताएं कि उसकी income tax, income after tax और PENSION CONTRIBUTION क्या होती है। अब इस सवाल में आपको इनकम टैक्स लायबिलिटी भी निकालनी है, ठीक है। तो एक तो चीज़ ये है कि इस सवाल में आपको इनकम टैक्स लायबिलिटी यानी कि टैक्स रेट भी लगाने पड़ेंगे, लायबिलिटी निकालनी पड़ेगी, फिर वो लायबिलिटी हम अपनी इनकम में से माइनस करेंगे, पेंशन के ऊपर जो रिलीफ्स हैं वो भी आपको फाइंड आउट करने पड़ेंगे, फिर आपको डबल ए चार्ज का भी ख्याल रखना है कि डबल ए चार्ज आ रहा है या नहीं आ रहा। Let's see, one by one देखते हैं। You should assume that today's date is 3rd June. Your firm has been asked to provide advice to two unrelated clients, Stella and Maris. Stella require advice on the tax implication of making an increased contribution to her personal pension scheme. इसका मतलब है सवाल आ गया आपका पर्सनल पेंशन स्कीम के ऊपर। वैसे ज्यादातर सवाल आने के चांसेस पर्सनल पेंशन स्कीम के ही होते हैं, क्योंकि ऑक्यूपेशनल में इतना ज्यादा मार्जिन नहीं है एग्जामिनर को पूछने में, सो इट्स मोस्ट लाइकली। तो हम स्टेला को इस वक्त एडवाइस करेंगे कि उसे इंक्रीज Contribution करना चाहिए। अगर वो इंक्रीज Contribution कर रही है 90,000 का, तो उसकी इम्प्लीकेशन क्या होगी, इम्प्लीकेशन मतलब उसका अफेक्ट क्या आएगा। अच्छा जी, स्टेला, स्टेला रेजिडेंट है और डोमिसाइल्ड है यूके की। जो यूके डोमिसाइल्ड और रेजिडेंट होता है उसे अपनी वर्ल्ड वाइड इनकम पे टैक्स कहाँ देना होता है? उसकी वर्ल्ड वाइड इनकम टैक्सेबल होती है यूके के अंदर। डोमिसाइल और रेजिडेंस अभी हमने नहीं पढ़ा, डोमिसाइल और रेजिडेंस हम आगे जाके डिस्कस करेंगे और उससे रिलेटेड जो फर्दर प्रॉब्लम्स हैं वो डिस्कस करेंगे। इसको सैलरी मिली है 2,03,000 की। This was a substantial increase on the previous year. उसकी एक इनकम आ गई आपके पास, source of income, employment income. क्या एम्प्लॉयमेंट इनकम रेलेवेंट अर्निंग है? आपने आइडेंटिफाई किया कि एम्प्लॉयमेंट इनकम रेलेवेंट अर्निंग भी होती है। Does not have any occupational pension scheme, has property income from a portfolio of unfurnished property total 92,000 in the tax year. It is not a relevant earning. ये relevant earning नहीं है, property income relevant earning नहीं है। तो उसके पास ऑलरेडी 203 प्लस 92 कितनी इनकम है? 2,95,000 की इनकम है। इसका मतलब है पहले बैंड से भी बाहर है, दूसरे बैंड से भी बाहर है, हायर रेट से भी, तो ये एडिशनल रेट टैक्स पेयर लग रहा है मुझे, ठीक है। Has no other source of income, wishes to make an increased contribution to her personal pension scheme in the tax year 22-23. Detail क्या है?
Stella has contributed 40,000 to her personal pension scheme in each of the tax year 21-22, previous year, उससे previous year, और 30,000 in each of the previous 4 years, यानी कि टोटल 4 साल का डेटा दिया हुआ है, 21-22, 2021, 19-20 और 18-19, 4 साल हैं। The full annual allowance without restriction, the full annual allowance without restriction was available for the tax year 18-19 to 2021, 21-22 in ex inclusive, ठीक है। फुल एनुअल अलाउंस अवेलेबल था वहां पर आपके पास, ठीक है, यानी कि 40,000। तो 40,000 हम फर्स्ट इन फर्स्ट आउट के ऑर्डर में चलते हैं ना, तो फर्स्ट इन फर्स्ट आउट के ऑर्डर में अगर हम चलते हैं तो 22-23 के लिए आपके ईयर्स क्या होंगे, प्रीवियस क्या होगा, 21-22, 20-21 और 19-20, 18-19 रेलेवेंट नहीं है। यहां पर अनयूज्ड नील है, यहां पर अनयूज्ड नील है, और यहां पर आपके पास अनयूज्ड आ रहा है 10,000, एम आई राइट? तो टोटल अनयूज मुझे लग रहा है 10,000, ठीक है। Stella wishes to make an increased contribution of 90,000 in the tax year 22-23. ये है सवाल। अब सवाल में आपको निकालनी है income after tax and pension contribution. तो हम जो मेन प्रोफॉर्मा बनेगा हमारा वो पहले बनेगा, ऑब्वियस सी बात है। सो, आप लिखेंगे अपनी जो भी आपकी इनकम बनती है वो लिखेंगे सबसे पहले। तो आपके पास कितने सोर्स ऑफ इनकम है? आपके पास सोर्स ऑफ इनकम है एम्प्लॉयमेंट इनकम, आपके पास सोर्स ऑफ इनकम है प्रॉपर्टी इनकम, ये आपके पास है 2,03,000 और ये आपके पास है 92,000। तो आपकी टोटल इनकम कितनी हो गई? 2,95,000। ये आपकी टोटल इनकम हो गई। इस इनकम में से आपको दो चीजें माइनस करनी है, इनकम टैक्स पेबल ये माइनस करना है जिसकी हम वर्किंग करेंगे, वर्किंग, और PENSION CONTRIBUTION माइनस करना है। ये दोनों आपके आउटफ्लो है ना, वर्किंग नंबर वॉट एवर जो भी आपको डालना है, ये दो माइनस कर देंगे तो ये आपके पास आ जाएगा आफ्टर tax and pension. ये आपका मेन प्रोफॉर्मा बन गया। अब इस मेन प्रोफॉर्मा को बनाने के लिए आपको सबसे पहले पेंशन के ऊपर जाना है, उसकी कहानी देखनी है और उसके बाद फिर आप आगे बढ़ेंगे। तो पेंशन के लिए सबसे पहले तो हम बात करेंगे अमाउंट ऑफ रिलीफ के ऊपर, ठीक है। हमारा जो इस साल का ग्रॉस कंट्रीब्यूशन डालने का इरादा है ना, वो है नाइन्टी थाउजेंड का। तो अमाउंट ऑफ रिलीफ जो बनता है वो lower of pension and annual maximum, annual maximum बनता है। तो यहाँ पर आपके पास जो हायर ऑफ बन रहा है वो हायर ऑफ बन रहा है थर्टी सिक्स हंड्रेड और हंड्रेड परसेंट ऑफ रेलेवेंट अर्निंग वो कितनी है, वो है दो लाख तीन हजार। तो हायर ऑफ कितना हो गया, दो लाख तीन हजार, which is employment income. Property income higher of के पार्ट में नहीं आती, रेलेवेंट अर्निंग के पार्ट में नहीं आती। और यहाँ पर आपके पास जो लोअर ऑफ होगा वो है pension gross which is ninety thousand and B क्या हो गया, एनुअल मैक्सिमम, और एनुअल वैल्यू कितनी हो गई, टू लाख थ्री थाउजेंड। इसका मतलब है अमाउंट ऑफ रिलीफ कितना होगा, अमाउंट ऑफ रिलीफ होगा ninety thousand which is same as pension, ठीक है। तो रिलीफ आपने निकाल लिया, एक वर्किंग आपकी वर्किंग चल रही है ना, इसको आप वर्किंग रेफर करते हैं, ये आपकी वर्किंग नोट चल रहे हैं। ये पूरा सवाल आपको एक्सेल में करना है ना, क्योंकि पूरा कैलकुलेशन है। तो वर्किंग नोट आपने रेफर करके नाइन्टी थाउजेंड निकाल लिए। अब लिसन, नाइन्टी थाउजेंड जब आपने निकाल लिए तो डू यू थिंक कि डबल ए चार्ज भी हो सकता है? क्या ख्याल है, कैलकुलेट करना चाहिए? यस, डबल ए चार्ज भी हो सकता है, क्योंकि आपकी जो थ्रेशोल्ड इनकम है वो चेक करनी पड़ेगी आपको कितनी है। तो let's calculate your threshold income. Threshold income, अब थ्रेशोल्ड इनकम क्या होती है? Net income. So net income हमारे पास कितनी है? Two lakh ninety five thousand. इसमें से हम माइनस कर देंगे ग्रॉस पीपीसी। ग्रॉस पीपीसी कितना है? नाइन्टी थाउजेंड। तो आपकी थ्रेशोल्ड इनकम आ गई टू लाख फाइव थाउजेंड, ये दो लाख से ज्यादा है, एक्सीडिंग टू लाख। पहला रूल आपका यहाँ पर फुलफिल हो गया। उसके बाद आप निकालेंगे एडजस्टेड इनकम। एडजस्टेड इनकम की डेफिनेशन क्या है? Net income two lakh ninety five thousand plus contribution. यहां पर एक ही कंट्रीब्यूशन है, कंट्रीब्यूशन कितना है? कंट्रीब्यूशन है आपका 90,000। तो आपका यहाँ पर जो अमाउंट बनना चाहिए, वेट अ मिनट, आपका जो अमाउंट यहाँ पर बनना चाहिए तो बहुत ज़्यादा अमाउंट नहीं बन रहा, और इस अमाउंट पे तो मुझे ये लग रहा है कि जी इतनी रिडक्शन हो जाएगी कि वो 4,000 ही रह जाएगा। Let me just check, wait a minute. एक गलती कर रहे हैं हम यहाँ पर, एक मिस्टेक कर रहे हैं हम। मिस्टेक ये है कि ये जो कंट्रीब्यूशन है ना, ये कंट्रीब्यूशन नहीं लेना आपको, क्योंकि ये पर्सनल PENSION CONTRIBUTION है, ये मिस्टेक कर रहे हैं। तो आपकी एडजस्टेड इनकम होगी 2,95,000, am I right? Exceed by 2,40,000, 2,40,000 भी एक्सीड हो गया, ठीक है। अब निकालते हैं reduction in double A, reduction in double A निकालते हैं। सो एनुअल अलाउंस आपका 22-23 का था 40,000, इसमें से आप रिडक्शन करें। रिडक्शन कैसे निकालते हैं? रिडक्शन निकालने के लिए आप ले लें 295, उसमें से थ्रेशोल्ड माइनस कर दें और उसको 50% से मल्टीप्लाई कर दें, तो ये हो जाएगा आपका, how much is the amount, ये आपका हो जाएगा 27,500, नहीं 45,000 का हाफ कितना होगा? 45,000 का हाफ 27,500, 27,500 आप इसमें से हटा दें तो ये आपका डबल ए आ जाएगा 22-23 का, ये निकालें तो ये आपका एनुअल अलाउंस आ जाएगा, रिवाइज्ड, रिवाइज्ड एनुअल अलाउंस आ जाएगा आपका 12,500, ठीक है। ये तो करंट ईयर का आ गया ना। अब इस करंट ईयर में अब अनयूज ब्रॉड फॉरवर्ड लेंगे, उसकी वर्किंग करेंगे। तो अनयूज ब्रॉड फॉरवर्ड आप स्टार्ट करेंगे 19-20 से, ठीक है, 19-20 से ऐड अनयूज्ड ब्रॉड फॉरवर्ड। तो 19-20 40,000 की लिमिट थी, कंट्रीब्यूशन था 30,000 का, 10,000 बाकी बचा। ये आपको वर्किंग शो करनी पड़ेगी इस तरह से। 40,000 की लिमिट थी, 40,000 कंट्रीब्यूशन हुआ जीरो, फोर्टी थाउजेंड की लिमिट थी, फोर्टी थाउजेंड कंट्रीब्यूशन हुआ, zero, first in first out, तो ये हो गया twenty two thousand five hundred. This is the maximum contribution. अगर इससे ज्यादा कंट्रीब्यूशन करेंगे तो आप पे पड़ जाएगा डबल ए चार्ज। ठीक है, अब आपका कंट्रीब्यूशन कितना आ रहा है? आपका कंट्रीब्यूशन आ रहा है, ग्रॉस कंट्रीब्यूशन आपका आ रहा है नाइन्टी फाइव थाउजेंड। आपने क्या डिसाइड किया है कि हम नाइन्टी फाइव थाउजेंड का कंट्रीब्यूशन करेंगे, सॉरी नाइन्टी थाउजेंड, नाइन्टी थाउजेंड का कंट्रीब्यूशन करेंगे। तो डबल ए आपके पास जो अवेलेबल है, वर्किंग नोट आप पर यहाँ पे डाल दें, वर्किंग नोट जो भी है, डबल ए आपके पास कितना है, इतना, तो ये आ गया आपके पास डबल ए चार्ज, ये आपका डबल ए चार्ज आ गया। पूरे चैप्टर को कवर करने के लिए बेहतरीन क्वेश्चन है ना, पूरे चैप्टर को आप एक दफा पढ़ के इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लें एक या दो मरतबा, आपका पेंशन काफी हद तक यहाँ पर कवर हो जाता है। अमाउंट बोलें डबल ए चार्ज का कितना होगा? डबल ए चार्ज का अमाउंट होगा आपका सिक्सटी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। बिल्कुल डबल ए चार्ज का आपका अमाउंट हो जाएगा सिक्सटी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ठीक है, अच्छा अब इसके बाद हमें ये पता है कि जब भी हम ग्रॉस पेंशन करते हैं, पर्सनल पेंशन, तो बैंड एक्सटेंशन होती है, तो हम बैंड एक्सटेंशन की वर्किंग दिखाएंगे। बैंड एक्सटेंशन ग्रॉस अमाउंट से होती है। इसकी वर्किंग दिखाने का तरीका ये है कि बेसिक और हायर, तो जो बैंड है आपके पास उसकी लिमिट होती है, बेसिक की लिमिट होती है thirty seven thousand seven hundred और हायर की लिमिट है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। सही है, तो थर्टी सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड और वन लाख फिफ्टी थाउजेंड इसमें हम ऐड कर देंगे ग्रॉस पीपीसी। इसको आप किसी और तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं, दिखा सकते हैं किसी और तरीके से भी, not the hard and fast rule. One lakh twenty seven thousand seven hundred पहले की लिमिट आ गई और दो लाख चालीस हजार आपकी दूसरे बैंड की लिमिट आ गई। ठीक है, ये, ये लिमिट भी आ गई। अच्छा, यहाँ पर क्योंकि इनकम इतनी ज़्यादा है कि पर्सनल अलाउंसेस के चांसेस जो है ना वो बहुत रेयर हैं, तो पर्सनल अलाउंसेस की वर्किंग अगर नहीं भी दिखाते ना तो कोई ज़रूरत नहीं है कि आप पर्सनल अलाउंस की वर्किंग करें, लेकिन अगर आप मेंशन कर देंगे तो ज़्यादा अच्छा है कि पर्सनल अलाउंसेस क्या होंगे, तो कर लेते हैं पर्सनल अलाउंसेस वर्किंग भी। पर्सनल अलाउंस किस पे डिपेंड करते हैं?
पर्सनल अलाउंस डिपेंड करते हैं आपकी एडजस्टेड नेट इनकम के ऊपर, और एडजस्टेड नेट इनकम का फॉर्मूला क्या होता है? नेट इनकम, नेट इनकम हमारी कितनी थी? 295,000, इसमें से माइनस कर देते हैं ग्रॉस पीपीसी, तो आपकी बन जाती है एडजस्टेड नेट इनकम, और एडजस्टेड नेट इनकम बन गई 2,05,000। नाउ ये जो एडजस्टेड नेट इनकम है आपकी, ये इतनी ज्यादा है कि आपका पर्सनल अलाउंस जीरो हो जाता है, 125140 से ज्यादा है। एज ए एन आई, ये ए एन आई आ गया, exceed 125140, so PA is reduced to nil. ये लिख दें आप स्टेटमेंट। ये कैसे आया? एक लाख की लिमिट 12570 का डबल 25,140, टोटल कर दिया 125,140, ये लिमिट आ गई ना। अगर किसी का ए एन आई 125,140 या उससे ज्यादा हो जाता है तो पर्सनल अलाउंस क्या हो जाता है? जीरो हो जाता है। अब हम यहाँ पर टैक्स लायबिलिटी निकालते हैं, तो ऊपर हमें टैक्स लायबिलिटी चाहिए, तो टैक्स लायबिलिटी निकालने के लिए आपकी जो नेट इनकम है वो नेट इनकम है 2,95,000, उसमें से क्या माइनस करते हैं? उसमें से पीए माइनस करते हैं, पीए हो गया जीरो, तो ये आ गई आपकी टैक्सेबल इनकम। ये पहला इनकम टैक्स का जो लेक्चर है ना, उसके अंदर हमने ये कवर किया था, पीए वगैरह के सारे कॉन्सेप्ट हमने वहां डिस्कस किए थे। 2,95,000 आ गई। अब रेट लगाते हैं, तो पहला बैंड आपका कहाँ खत्म हो रहा है? 127,700 पे खत्म हो रहा है। तो बेसिक का जो रेट लगेगा वो लगेगा 127,700 मल्टीप्लाई बाय बेसिक का रेट क्या होता है? 20%। 20% बताएं कितना होगा? 25,540, ये बेसिक पे लग गया। अब इसके बाद हमारी जो इनकम है वो दूसरे बैंड से क्रॉस कर रही है, दूसरा बैंड यहाँ पे खत्म हो गया, तो ये हायर बैंड का डिफरेंस आ गया। 240 माइनस 127,700, डिफरेंस आ गया दूसरे बैंड का, दिस वन, इस पे रेट डबल हो गया।
Forty four nine two zero. अब हमारी जो इनकम है ना, वो इनकम हमारी है two ninety five thousand. So हमारी जो इनकम है, कौन सी इनकम है? नॉन सेविंग इनकम जो एडिशनल में जा रही है, वो कितनी बची? वो बच गई two ninety five minus two forty, fifty five thousand. Fifty five thousand की जो हमारी इनकम है उसके ऊपर रेट लगेगा फोर्टी फाइव परसेंट। ये हो गया two four seven five zero. यहां तक तो ये हमारी इनकम टैक्स हो गई। अब उसके बाद आएगा आपका double A charge. Double A charge sixty seven thousand five hundred सबसे लास्ट में टैक्स होता है, तो वो भी किसके ऊपर टैक्स होगा? फोर्टी फाइव परसेंट। तो इसका ये जो डिसीजन है ना, पेंशन में कंट्रीब्यूट करना, ये इसको टफ टाइम दे रहा है। इनकम टैक्स लाइबिलिटीज की काफ़ी ज़्यादा हो रही है। ये इसकी इनकम टैक्स लाइबिलिटी बन गई two double five four zero plus double four nine two zero plus two four seven five zero plus three zero three seven five, one lakh twenty five thousand five eighty five income tax liability. Payable भी हो गया ये one two five five eight five, ये ऊपर ले जाकर माइनस कर देते हैं one two five five eight five, ठीक है, ये माइनस हो गया। अब हमें चाहिए PENSION CONTRIBUTION. तो हमने ये पढ़ा था कि जो पेंशन होती है ना, पेंशन जितना आप कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं उसका एटी परसेंट आप कंट्रीब्यूट करते हैं, तो एटी परसेंट आप कंट्रीब्यूट करेंगे नेट, बाकी eighteen thousand H M R C contribute करेगी, तो ये हो गया आपका सेवेंटी टू थाउजेंड जो आप पेंशन में पैसा डालेंगे। ये सेवेंटी टू थाउजेंड आप यहाँ से माइनस कर दें, तो आपकी जो इनकम बाकी बच गई सब कुछ पे ऑफ करने के बाद, इनकम टैक्स दे दिया आपने, तो आपकी इनकम बच गई nine seven four one five. This is the end of the question. बहुत सारी चीजें इस सवाल के अंदर ना। अच्छा, इसके अंदर जो है ना वो एम्प्लॉयमेंट इनकम मौजूद है। जब एम्प्लॉयमेंट इनकम होती है तो उसके ऊपर इंश्योरेंस Contribution भी देना होता है। तो अगर किसी ने इंश्योरेंस Contribution निकाल लिया तो वेल एंड गुड, नहीं निकाला तो एग्जामिनर ने उसको पीनलाइज नहीं किया, ठीक है।
ये बेस्ट आंसर जो आपको करना है ना वो एक्सेल में करना है, लेकिन वर्किंग वहां पर भी प्रॉपर लिजिबल होनी चाहिए कि आपने जो भी वर्किंग की उसको प्रॉपरली लिजिबल करें, उसको प्रॉपरली लिंक करें। तो इस सवाल को आप एक्सेल पे सॉल्व करें और उसकी प्रेजेंटेशन जो भी आपने की हो ना वो मुझे भेज दें, तो I will let you know that क्या आपकी प्रेजेंटेशन अप्रोप्रिएट है या अप्रोप्रिएट नहीं है। ठीक है, अब मैं आपको एक सवाल दे दूंगा इसका होमवर्क किट का, जिसके अंदर एक और पेंशन का आपको सवाल मिल जाएगा, वो आप ट्राई कर लीजिएगा तो पेंशन पूरा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपका डन हो जाएगा। और फिर हम बढ़ते हैं आगे अगले टॉपिक की तरफ। Let's move to another topic. Pension की स्लाइड देख लीजिएगा, उसमें एक दो चीजें हैं जो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, वो जस्ट रीड आउट कर लीजिएगा। कोई पॉइंट समझ में नहीं आता तो then you will ask me. Slide सारी गो थ्रू करें जितनी भी हैं कंप्लीट, ताकि कोई रूल हमारा मिस ना हो जाए। तो अगर मैं एक नज़र स्लाइड आपको दिखा दूं तो एक दो पॉइंट।